अस्सलाम वालेकुम जी। कल हमने बात की थी root causes के हवाले से थोड़ी सी बात की थी। फिर हमने डिस्कशन की थी अंडरस्टैंडिंग ऑफ the requirement और problem definition के हवाले से बात की थी और फिर रिक्वायरमेंट पे थोड़ी सी बात की थी कि कैसे आप रिक्वायरमेंट्स या रिक्वायरमेंट डेफिनेशंस को एक्सट्रैक्ट कर सकते हो कस्टमर के थ्रू और कैसे आप रिक्वायरमेंट्स को प्रॉपरली अंडरस्टैंड कर सकते हो। और प्रॉब्लम को समझने के लिए ज़रूरी है कि प्रॉब्लम बिहाइंड the problem का जो रूट कॉज है उसको आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। फिर रूट कॉजेज़ के सब कॉजेज़ की बात की थी कि रूट कॉजेज़ जब आप आइडेंटिफाई करते हो तो आप ये कोशिश करते हो कि आप उस पर्टिकुलर इन एरिया के ऊपर फोकस करते हुए इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्शन करते हैं। तो पर्टिकुलर एरिया के ऊपर इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्शन जो आपके पास आती है तो उस हवाले से थोड़ी सी हमने बात की थी और उसको समझने की हमने बात की थी और उसी पे फोकस रखते हुए फिर आप इंफॉर्मेशन गैदरिंग करते हो और आप ये समझने की कोशिश करते हो कि what are actually the root causes that are creating that particular problem. ठीक है, फिर हमने इसके अलावा बात की थी कि जो आपके पास रूट कॉजेस है तो उसमें हो सकता है कि एक पर्टिकुलर रूट कॉज जो है उसकी सब रूट कॉज भी हो सकती है या सब कॉज भी हो सकती है, तो उस पर थोड़ी सी डिस्कशन की थी। फिर हमने एक कन्वेंशनल डायग्राम है रूट कॉजेज़ के लिए जो यूज़ होती है उसको हम कहते हैं fishbone diagram और इसके और भी बहुत सारे नाम है वो भी हमने कल डिस्कस किए थे और फिर भी आज डिस्कस कर लेंगे। Fishbone diagram पे बात की थी तो fishbone diagram आपको हेल्प आउट करता है in the understanding of the problem, problem को समझने के लिए और प्रॉब्लम को समझने के लिए this is actually your problem. इसको समझने के लिए ज़रूरी है कि आपके मेजर कॉजेस जो इस प्रॉब्लम को क्रिएट कर रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करना, उन पे फोकस रखना और अगर किसी मेजर कॉज के अंदर कोई सब कॉज है तो उसके हवाले से थोड़ी सी हमने डिस्कशन की थी in understanding the root causes for for the definition और for the understanding of the problem. फिर हमने एक एग्जांपल उठाई थी और उस एग्जांपल ये एक किचन ऑर्डर का एक एग्जांपल है, एक रेस्टोरेंट की एग्जांपल है जहाँ पे सर्विस फेलियर आपके पास आ रही है। तो इस रेस्टोरेंट की एग्जांपल में सर्विस फेलियर के हवाले से हमने बात की थी कि कस्टमर एंड के थ्रू कुछ रूट कॉजेज़ हैं, कुछ कॉजेज़ आपके रेस्टोरेंट के क्वालिटी ऑफ the service के हवाले से है। फिर उसमें हमने फैसिलिटीज़ पे बात की है कि this is one of the root cause for the service failure. फिर हमने फ्रंट स्टेज पर्सनल जो फ्रंट के लोग हैं, जो के ओ टीज़ को किचन ऑर्डरिंग टेक्निक्स है आपकी, उनके थ्रू या जो इन इन इम्प्रॉपर डाटा इनपुट इनपुट किया गया है उसकी वजह से भी हो सकता है कि सर्विस फेलियर हो सके। जो प्रोसीजर्स हैं, जो मेथड्स हैं आपके पास, वो ठीक नहीं है या इम्प्रॉपर है या करेक्ट नहीं है, और आपके जो ट्रेनिंग मेथड्स हैं या वो आपका स्टाफ है वो प्रॉपर नहीं है, साफ़ सुथरा नहीं है, या आपके पास कोई कंप्लेंट है, फॉर्मल कंप्लेंट है, तो उसका कोई प्रोसीजर डिफाइंड नहीं है, उसका कोई मेथड डिफाइंड नहीं है, this will lead toward service failure. तो ये root causes है कस्टमर के साइड से, और ये अदर root causes है कि आपके पास पुअर क्वालिटी या टाइम पे कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है, जो जो बैक डोर पे जो कुक वगैरह है, जो बाकी लोग काम कर रहे हैं इस system के अंदर, रेस्टोरेंट के system के अंदर, जिसकी वजह से सर्विस फेलियर हो सकता है, तो वो उनकी टाइमिंग का इशू है, उनकी टाइमिंग फिक्स नहीं है, वेरिएबल है। This is the reason why there is a service failure. या इंफॉर्मेशन है, जो आपकी किचन ऑर्डर ऑर्डरिंग टेक्निक है, जो आपका सॉफ्टवेयर है, वहाँ पे आपके पास क्या है, रिजर्वेशन कुछ और हुई है और आपको रिजर्व टेबल कुछ और मिल रही है, रिजर्वेशन रिकॉर्ड ही नहीं हुई, उस हवाले से भी क्या हो सकता है कि there is a possibility के सर्विस फेलियर हो सके। तो ये हमने इस पर डिस्कशन की थी फिश fishbone diagram के अंदर। फिर root causes पे फर्दर हमने इसको देखा है कि इसको कॉज एंड इफेक्ट डायग्राम भी कहते हैं, इसको इशिकावा डायग्राम भी कहते हैं, इसको fishbone diagram भी कहते हैं, और इसको root cause analysis भी कहते हैं, understanding the root causes for the particular problem arising in the system. ठीक है, फिर उनको कौन से टूल्स सपोर्ट करते हैं, तो उस हवाले से हमने थोड़ी सी बात की थी कि जो रिलेटेड टूल्स हैं, ये पेरेटो चार्ट है या स्कैटर डायग्राम है या फ्लो चार्ट्स आपके पास है, उसके हवाले से डिस्कशन की थी। फिर कल हमने problem स्टेटमेंट को प्रॉपरली समझने के हवाले से बात की थी कि उसमें डिफरेंट वाइज यूज़ होती हैं। ठीक है, फिर हमने एक एग्जांपल देखी थी, कार की एग्जांपल पे बात की थी। फिर हमने identification of the stakeholders and users, जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी प्रॉब्लम को समझने के लिए, सबसे ज़्यादा जो चीज़ ज़रूरी है वो है आपकी identification of the stakeholders and users of the system. जब तक आपको प्रॉपर तरीके से ये समझ नहीं आएगी तब तक आपको प्रॉब्लम्स प्रॉपर तरीके से समझ नहीं आएगी। उसके हवाले से हमने बात की थी यूज़र्स, कस्टमर्स, उनका इफेक्ट, कौन इफेक्ट होगा, कौन एवेल्युएट करेगा, कौन इंटरनल यूज़र होगा, कौन आपका एक्सटर्नल यूज़र होगा, किसको आपने एड्रेस करना है। Normally they are the stakeholders of the system. ठीक है, who will maintain the system, maintenance के हवाले से थोड़ी बहुत हमने बात की थी। System बाउंड्री के हवाले से बात की थी कि जो आपका सोल्यूशन system बनता है और वो किसी और system के साथ या किसी एक्टर के साथ इनकॉर्पोरेट कर रहा है, तो एक्चुअली आपकी system की बाउंड्री, system किन किन चीज़ों पे मुनहसर है या system की हद कहाँ पे डिफाइन हो रही है, उसके हवाले से बात की थी। फिर हमने identification of the actors system में डिफाइन किए थे कि एक्टर्स क्या चीज़ है, फिर ये system जो आपका है इसका रोल या इसमें लेगेसी system जो आपका एग्जिस्टिंग system है।
जो अभी यूज़ नहीं हो रहा, ऑब्सोलीट सिस्टम है, उसका कौन सी, उसकी कौन सी चीज़ें आपकी न्यू सिस्टम का हिस्सा बनने जा रहे हैं, आपके यूज़र्स कौन कौन से हैं, आपके मेंटेनेंस कौन कर रहा है, ये सिस्टम किसी और सिस्टम के साथ तो नहीं कनेक्ट हो रहा, ये सिस्टम कम्युनिकेशन किस किस साथ कैसे कैसे कर रहा है, एक्टर्स हमने डिफाइन किए थे, रिपोर्ट जनरेट हो रही है कि नहीं हो रही, उस हवाले से थोड़ी डिस्कशन की थी। फिर हमने एक्टर्स को डिफाइन किया और फिर हमने ये देखा कि कौन से एक्टर्स क्या रोल प्ले करते हैं इन दी सिस्टम और how they are interchanging the information with the system. तो जो इंटरचेंज ऑफ the information करेगा उसको हम कहते हैं कि these are the actors of the system. उस हवाले से हमने थोड़ी सी कल बात की थी। ये थोड़ा सा रिवाइज कर रहा हूँ तो आपको चीज़ें और भी फर्दर क्लियर हो जाएंगी। फिर एक्टर्स जो है वो help determine system boundary. Normally actors ही आपको सिस्टम की बाउंड्री डिफाइन करके देते हैं, ठीक है। Is a client software part of the system और is a client an actor. तो नॉर्मली क्लाइंट जो होता है वो पार्ट ऑफ the system होता है, ठीक है, part of the system in a sense कि he is the person who is actually providing you the requirements of the system, ठीक है, वो आपको requirements of the system provide कर रहा है, ठीक है। क्लाइंट एक्टर भी हो सकता है, अगर वही क्लाइंट कस्टमर है और वही क्लाइंट आपका यूजर है तो यहाँ पे वो क्लाइंट एक्टर भी बन सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ी सी इस हवाले से भी है। दूसरा ये कि आपका क्लाइंट जो आपको रिक्वायरमेंट्स बता रहा है तो वो रिक्वायरमेंट स्पेसिफिक हो जाती है एक ख़ास डोमेन के हवाले से, और उस ख़ास डोमेन के हवाले से एक पर्टिकुलर प्रॉब्लम को वो सॉल्व करती है। तो वहाँ से आपके पास एक्चुअली क्या चीज़ डिफाइन हो जाती है, you define the system boundary. तो क्लाइंट हेल्प्स you और client facilitates you to determine और to define the system boundary of the system, ठीक है। फिर उसके हवाले से हमने कल थोड़ी सी बात की थी कि who is the actor, ठीक है, और एक्टर कौन है, actor is a person who is interacting with the system, ठीक है। जो लाइक फॉर एग्जांपल मैं अगर एटीएम मशीन की एग्जांपल उठाता हूँ तो वहाँ पे ह्यूमन जो बैंक का कस्टमर है वो एटीएम मशीन जाएगा, he will be the person who is interacting with the system, तो he is called या he will be called as the actor of that particular system, ठीक है। तो आप यहाँ पे एग्जांपल है, पैसेंजर है, ट्रैवल एजेंट है और एयरलाइन बुकिंग सिस्टम है। तो यहाँ पे पैसेंजर और एक्टर, ये travel agent both will become the actors of the system, ठीक है। तो यहाँ पे पैसेंजर और travel agent both will become the actors of the system. और यहाँ पे अगर for example airline booking system है तो airline booking system is actually the system. This system is being in, interacted or there is an exchange of information by the actor called as passenger or the travel agent ठीक है? तो these are the actually actors of this system फिर इसमें फर्दर अगर आप देखो तो अगर user can act as several yes user can act as several actor एक यूज़र है, वो एक टाइम पे मैनेजर भी हो सकता है और वही यूज़र किसी और टाइम पे वो आपका क्लाइंट भी बन सकता है सॉरी सिंपल यूज़र भी बन सकता है, वो मैनेजर भी बन सकता है, वो इसका एडमिन भी बन सकता है। तो ये डिपेंड करता है कि रिक्वायरमेंट क्या है और यूज़र कौन कौन से कैसे कैसे एक्टर्स आपने डिफाइन किए। यहाँ पे एग्जांपल है चार्ली एक एक्टर है तो Charlie can be a warehouse manager and Charlie can be a warehouse staff ठीक है? तो एक्टर की डिवीज़न हो सकती है पॉसिबल है कि आप एक्टर को जैसे जैसे उसका रोल चेंज होगा, वैसे वैसे वो एक्टर भी उस, उसकी एक्टर जो है वो सिस्टम का वो भी चेंज होता जाएगा, ठीक है? फिर ये यूज़ केस डायग्राम में इसको हम फर्दर क्लासीफाई करते हैं एक्टर को कि इसमें से कौन सा जो है वो प्राइमरी एक्टर है, कौन सा सेकेंडरी एक्टर है, फिर सेकेंडरी एक्टर में फर्दर क्लासिफिकेशन करते हैं कि कौन सा आपका ऑफ़ स्टेज एक्टर है और कौन सा आपका सपोर्टिंग एक्टर है तो डिपेंड करता है कि उसका रोल कैसे सिस्टम के हवाले से डिफाइन हो रहा है। Useful questions in identifying actors normally actors को आप कैसे डिफाइन कर सकते हो? आपको मैंने पहले बताया कि the person who is interacting with the system is called as actor who will supply, use or remove information that will be called as actor. उस सिस्टम को कौन यूज़ करेगा? उस सिस्टम को कौन सप्लाई करेगा इंफॉर्मेशन या उस सिस्टम में से इंफॉर्मेशन को कौन यूज़ करेगा या उसमें से रिमूव कौन करेगा that will be the actor of that system या उस सिस्टम की फंक्शनलिटी को जो यूज़ करेगा उसको आप क्या कहोगे? This is an actor या who is interested in a certain requirement ठीक है, जब सर्टन फंक्शनलिटी या सर्टन फ़ंक्शन को अगर वो देख रहा है तो उसको हम कहते हैं कि this is an actor ठीक है, वो एक्टर हो सकता है। Where in the organization is the system use वो भी आपको कौन आइडेंटिफाई करके देगा, वो that will help you to identify actors of the system who will support and maintain the system ठीक है तो ये एक्टर्स आपके जो है these are the maintenance actors उनको कहते हैं। तो जैसे पीछे डायग्राम में भी आपको आया था कि मेंटेनेंस एक्टर्स जो है they will be the support और maintain they will be helping you to support and maintain the system ठीक है? या सिस्टम की जो एक्सटर्नल रिसोर्सेज है, जिनको यूज़ करता है तो नॉर्मली उनको कौन यूज़ करता है? They are the actors of the system और what other systems will need to interact with this तो यहाँ पे अगर कोई और सिस्टम मेरे सिस्टम के साथ इनकॉर्पोरेट हो रहा है तो वो जो दूसरा सिस्टम है that is also called as an actor ठीक है? लेकिन उसकी फिर हम क्लासिफिकेशन करते हैं कि ये किस किस्म का या ये कौन सा एक्टर हो सकता है। फिर इसके साथ आप कंस्ट्रेंट्स डिफाइन करते हो तो जब भी सिस्टम डेवलपमेंट होती है, जब भी problem definition होती है, जब भी प्रॉब्लम की root causes को आप डिफाइन करते हो तो वहाँ पे आप कंस्ट्रेंट्स ऑटोमेटिकली आपके ऊपर अप्लाई होती हैं, ठीक है। कंस्ट्रेंट्स जो है वो क्या है, they can be environmental constraints, ठीक है, कि किस इलाके में आप उसको system को यूटिलाइज कर रहे हो। नॉर्मली एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा नहीं होता जितना ज़्यादा आपके पास पॉलिटिकल या टेक्निकल इन्फ्लुएंस होता है। प्लस आपके पास इकोनॉमिक कॉस्ट एसोसिएटेड, ठीक है, प्रॉब्लम डिफाइन हो रही है और उसकी कॉस्ट बजट एलोकेट प्रॉपर नहीं हो रहा, तो तब भी प्रॉब्लम प्रॉपर तरीके से एड्रेस ना होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। आया वो पॉसिबल है कि नहीं, ऑलरेडी हम इस पर बात कर भी चुके हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में कि फिजिबिलिटी स्टडी का एक बहुत बड़ा रोल होता है in the development of the software. और आया ये system जो है ये स्टैंड अलोन system है या ये किसी नेटवर्क का हिस्सा है। अगर किसी नेटवर्क का हिस्सा है तो definitely there will be some constraints applied over this system, ठीक है। फिर problem analysis है थोड़ी सी, आप problem analysis, problem definition, आपके पास प्रॉब्लम डिफाइन हो गई तो आप देखते हो कि प्रॉब्लम को in terms of marketing opportunity और मार्केट सेगमेंट के हवाले से प्रॉब्लम को एनालाइज करते हो, ठीक है। मार्केटिंग अपॉर्चुनिटी ये है कि आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे तो how it will help you to capture the market. तो आप मार्केट अपॉर्चुनिटी को देखते हो कि आया इस प्रॉब्लम की ज़रूरत इस मार्केट के अंदर है भी कि नहीं है, तो इसको कहते हैं problem analysis. या identify classes of potential user, ठीक है, जो स्टेक होल्डर आपके पास डिफाइन हो रहे हैं या आपके पास यूजर्स डिफाइन हो रहे हैं तो उनकी क्लासिफिकेशन भी आप कर सकते हो और आप हर एक की इनफरादी तौर पे, इंडिविजुअल तौर पे पार्टिकुलर नीड्स के हवाले से भी बात कर सकते हो। इसको कहते हैं problem analysis. या आपकी पोटेंशियल जो डिमांड है, प्राइसिंग है या प्राइसिंग चेंज हो रही है, इलास्टिसिटी प्राइस में हो रही है, तो उसको समझना भी आपके problem analysis का हिस्सा है, ठीक है। डिमांड कितनी है, उस प्रॉब्लम को एड्रेस करने की डिमांड कितनी है, उसकी कॉस्ट क्या है और वो कॉस्ट कितने हद तक फ्लेक्सिबल है, इलास्टिक है, उसके हवाले से, तो उसको समझना भी आपकी क्या है, this is a part of the problem analysis. फिर उसको सेल्स स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है और डिस्ट्रीब्यूशन के कौन से चैनल आप उसको लोकल मीडियम यूज़ कर सकते हो, ऑनलाइन मीडियम है आपके पास, कौन सा चैनल उसको यूज़ कर रहे हो, आप उसको मार्केट के अंदर फ्लोट कर रहे हो और मार्केट को कैप्चर करने के लिए। तो this is actually part of the problem analysis, ठीक है। Marketing opportunity, classes of potential user, particular needs को सॉल्व करने के लिए, पोटेंशियल डिमांड, सेल्स स्ट्रेटजीज और distribution channel, these all collectively will be called as problem analysis for understanding a particular problem. फिर डेवलपिंग अ ग्लॉसरी है, तो ग्लॉसरी में आपकी टर्म्स डिफाइन होती है कि कौन कौन सी टर्म्स आपने यूज़ की है अपने प्रोजेक्ट के अंदर। लाइक फॉर एग्जांपल मैं कहता हूँ कि ए बी सी, तो ए बी सी का मतलब क्या है उसको डिफाइन करो। प्रमोट्स कॉमन अंडरस्टैंडिंग कि कौन सी चीज़ों पे स्टेक होल्डर्स की कॉमन अंडरस्टैंडिंग है या कौन सी चीज़ें टर्मिनोलॉजी के फॉर्म में यूज़ हो रही है इस प्रोजेक्ट के अंदर, उसके लिए आप एक इंडेक्स का टेबल बना लेते हो, जैसे बुक्स के अंदर अवेलेबल होता है ग्लॉसरी, वहाँ पे एब्रीवेशन होती है और हर एक एब्रीवेशन की प्रॉपर डेफिनेशन होती है। ये यूज़ किस लिए होती है? ये यूज़ इसलिए होती है because it helps you to prevent misunderstanding, ठीक है। और ग्लॉसरी जैसे जैसे आपका प्रोजेक्ट शुरू होता है वैसे वैसे ग्लॉसरी को आप बनाना भी शुरू कर लेते हो और ये कंटिन्यू रहती है throughout the development of the project, ठीक है। तो developing a glossary in the understanding, मतलब आप उस problem definition या प्रॉब्लम फॉर्मुलेशन या understanding the root causes of the problem ही आपको डिफाइन करके दे रही होती हैं बहुत सी चीज़ें, उसके साथ साथ आप ग्लॉसरी को भी अपडेट करते जाओ। तो ये थोड़ा सा problem identification, problem understanding, understanding the root causes of the problem, फिर उससे रिलेटेड problem analysis, फिर उससे रिलेटेड कंस्ट्रेंट्स पे बात की, फिर हमने एक सिस्टम बाउंड्री के हवाले से थोड़ी सी बात की, स्टेक होल्डर एंड यूजर्स पे बात की, फिर root causes के लिए जो हम फिश बोन कॉमनली जो यूज डायग्राम है उसके हवाले से बात की, फिर हमने ये वो पोटेंशियल वाइज जो हम पूछते हैं फाइव वाई टेक्निक जो है उसके हवाले से थोड़ी सी बात की। तो ये चैप्टर एक्चुअली इन चीज़ों पे है कि understanding the problem, understanding the या describing the definition of the problem, discussing the root causes of the problem. तो इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट लेक्चर में फिर हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। अभी तक यहाँ तक किसी का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप व्हाट्सएप में पोस्ट कर सकते हो। Thank you very much.